Dish TV बड़े इनफैक्ट पिछले एक दो हफ्ते से आप देखेंगे अच्छे मूव्स डिश टीवी के काउंटर में देखने को मिले हैं। किरण, अब क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए स्टॉक में?
बिल्कुल तेजी बनाए रखनी चाहिए जिसके पास स्टॉक है, क्योंकि एक कल इसने एक एसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्मेशन का ब्रेकआउट दिया था। ब्रेकआउट वैल्यू करीबन 56 थी, तो इन लेवल्स के नीचे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। स्टॉप लॉस रहेगा करीबन 55 54 तक और आपका इमीडिएट टारगेट करीबन 64 से लेके 66 का होगा। पर अगर मीडियम टर्म चार्ट भी देखें तो एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन के ऊपर भी ये ट्रेड करता नजर आ रहा है, तो आपको आ, अगर 20 से 45 दिन का अगर आपका व्यू नजरिया है तो आप सत्तर रुपए की भी एक्सपेक्टेशंस रख सकते हैं स्टॉक में।
सत्तर रुपये।